हालो फ्रेंड्स, सिविल स्टैप की यूट्यूब चैनल के अबर आपका बहुत-बहुत स्वागत, मेरा नम है विना शगरवाल और ये है फटाफट सीरीज का एक नया वीडियो, जिसमें हम आपके साथ नैशनल स्ट्रेजी फोर फाइनेशल इंक्लूजन डिसकस करने वाले हैं, ये एक ऐसा टॉपिक है जो प्रिलिम्स, मेंस, इंटर्व्यू हर इसाब से इंपॉर्टेंट है, फटाफट सीरीज के अंदर हम आपके साथ पांच मिनिट के अंदर जो है इंपॉर्टेंट इंपॉ फाइनेशल इंक्लूजन का डिफिनिशन समझ दिलना चीए, किसी भी अच्छे UPSC आंसर अच्छे है, ऐसे कि खास बात यह होती है कि बेसिक से स्टार्ट होता है, उसी प्रकार से हमारा लेक्चर भी बेसिक से स्टार्ट हो रहा है, फाइनेशल इंक्लूजन का मतलब यह हो जो है, अफोर्डेबल तरीके से यदि क्रेडिट सही समय पर, सही मातरा के अंदर मिल जाता है, तो उसी को हम कहेंगे फाइनेशल इंक्लूजन, नैशनल स्ट्राटेजी फॉर फाइनेशल इंक्लूजन 2019-2024 एक इंपोर्टेंट स्ट्राटेजी है, जो कि Reserve Bank of India द्वारा रि सर्विसेज अवेलेबल रहनी चीए आपके पास, आपके पास Financial Literacy अवेलेबल रहनी चीए, Consumer Protection अवेलेबल रहना चीए, ताकि लोग बाग को जो है भरोसा दिलवाया जा सके, हमारे Financial System के अंदर उनको participant बनाया जा सके, उनका Welfare के लिए काम करा जा सके, राइट, देख से ही समझ में आ जाता है, मेरा खाता भागय विदाता, आप सुचेंगे, what is the importance of financial inclusion, it is very very important, it is considered to be a key driver for economic growth, poverty alleviation, it can help in job creation, it can increase investment, it can reduce vulnerability, how, यदि मुझे कोई भी उद्योग लगाना है, कोई industry लगानी, कोई छोटा मुटा कैसा भी काम शुरू करना है, चाहे बड़ा काम शुरू मुझे capital की requirement, खुद के education, खुद के skill development, खुद के nutrition, हर चीच के लिए मुझे capital की requirement रहती है, financial inclusion यदि मेरा होता है, तो मुझे हर चीच के अंदर मदद मिल सकती है, individuals को या तो खुद के credit के उपर rely, खुद के पैसों पर rely करना पड़ता है, या informal sources of credit पर rely करना पड़ता है, उसक जो काम वो कर सकते हैं, वो इसलिए नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि उनके पास credit available नहीं है, जो हमारा sustainable development goals 2030 का agenda है, उसको भी यदि धियान में रखे, तो financial inclusion बहुत ज्यादा important माना गया है, financial inclusion को key enabler माना गया है for achievement of sustainable development, तो ना केवल human development point of view से, ना केवल economic growth point of view से, ना केवल sustainable development point of यानि कि हर प्रकार के सारे-सारे angles से, जो है, financial inclusion बहुत ज्यादा important है, आपका खाता, आपका भागय विद्दाता सही में बन सकता है, अब क्यों financial inclusion नहीं हो रहा है, इसके उपर हम नजर डालते हैं, क्या कारण है कि लोग financial inclusion का फाइदा नहीं उटा पा रहे हैं, involuntarily तरीके स से लोग bank नहीं जाते हैं, तो एक agenda हमारा ये भी है, financial inclusion करवाना है, तो लोगों की income भढ़वाना है, ताकि वो bank के अंदर जा सके, trust नहीं करते हैं, लोग system के अंदर, communication साफ करनी है, लोगों का विश्वास हमारे को जीतना है, ताकि कोई भी प्रकार से जो ऐसा ना लग जाय खाता नहीं खोलते हैं, documents ना होने की वज़े से खाता नहीं खोल पाते हैं, remoteness of service provider होने की वज़े से जो है, दूर service provider होने की वज़े से खाता नहीं खोल पाता है, financial inclusion नहीं हो पाता है, awareness ना होने की वज़े से भी दिक्कत होती है, poor quality services यदि मिलती है, जिसकी वज़े से लोग किलो मीटर जो है financial touch point होना चीए जो service provide कर सके right basic services हमें सब को मुहिया करवानी है livelihood skills हमारे को सब को देनी है ताकि income भी हम उनकी generate करवा सके financial literacy भी हम उन्हें प्रदान कर सके consumer protection grievance redressal के ओपर हमारे को काम करना चीए और effective coordination रहना चीए between various regulators and agencies तब जाके के अच्छा काम हो सकता है सारे सारे key recommendations आपके सामने दे दिये है distance की बात कर लिए प्रदानमंत्री जंधन योजना की बात कर लिए public credit registry बनाने की बात कर लिए financial services को strengthen करने की बात कर लिए digital वाली ताकि less cash society के तरफ जो है migrate करा जा सके साथ ही साथ जो नए entrance से उन्हें information provide करी जानी जी कि सरकार के livelihood programs क्या है उन्हें खाता खोलने का भी जो है information provide करी जानी जी है हमारे को काम कैसे करना है आप समझ चुके हैं कि जो unserved हैं वो क्यों unserved हैं उनके लिए अगर हमें service provide करनी है तो हमारे को किन parameters को ध्यान में रखते वे service को provide करना है right किन प्रकार की services को provide करना है यह सारी चीज़े मैंने आपको अब समझा दी है अब बारी आ गई है आपको एक अच्छा question consider करने की question of financial inclusion के उपर जिसमें आपको तीन statement दिये गए आपको बताने conscious statements correct है financial inclusion is considered to be a key enabler for achievement of UN SDG 2030 remoteness of service provider is one of the key reasons for lack of financial inclusion in India RBI has released national strategy for financial inclusion for India 2019-2024 to guide and set benchmarks for financial inclusion efforts in India जो भी statements correct है उसका आप लोग पका से comment करके बताएंगे और सारी सारी चीज़ों का अंदर आपका experience के सारा है वो भी बताएंगे civil step के पूरे courses की जानकारी आपको हमारे जो है description section के अंदर मिलेगी वीडियो की आपको उन links को खोलके जरूर देखना चाहिए civil step के youtube चैनल को subscribe करिएगा हमारे app को download करिए और कोई भी दिक्कत परिशानी है तो बेजीजग call या mail आप हमें कर सकते हैं thank you very much all the very best जहें